नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ चंदन पटेल और देखिए आज मैं बात करने जा रहा हूँ नेस्ले इंडिया लिमिटेड के ऊपर। यहाँ पे देखिए ये एफएमसीजी की कंपनी है और ये लार्ज कैप स्टॉक है। अगर मैं इस स्टॉक की बात करूँ बावन वीक हाई की, तो इक्कीस हज़ार पचास का बावन वीक हाई है और बावन वीक लो की बात करूँ तो लगभग सोलह हज़ार का बावन वीक लो है। मार्केट कैपिटलाइजेशन लगभग एक लाख पंचानवे हज़ार दो सौ तेईस करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। शेयर होल्डर्स की बात करूँ तो 1.9 लाख शेयर होल्डर्स है। देखिए डिविडेंड यील्ड आप यहाँ पे देख सकते हैं 0.99% का डिविडेंड यील्ड है। वन ईयर में रिटर्न उतना ज़्यादा कुछ नहीं खास है, लेकिन डिविडेंड आप अगर देखेंगे तो डिविडेंड की लाइन लगी पड़ी हुई है। देखिए डिविडेंड का जो आ, मतलब ये जो यील्ड है वो उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन आपको 120 रुपये का डिविडेंड आपको देने जा रहा है 31 अक्टूबर को, आप देख रहे हैं। और यहाँ पे आप देखिए पैंसठ रुपये का डिविडेंड दिया था इसने, फिर पच्चीस रुपये का, फिर एक सौ दस रुपये, फिर पैंसठ रुपये, फिर पच्चीस रुपये, फिर एक सौ पैंतीस रुपये और फिर उसके बाद इकसठ रुपये, फिर पचपन रुपये, फिर एक सौ अस्सी रुपये। दो हज़ार उन्नीस में एक सौ अस्सी रुपये दिया था। क्या ज़बरदस्त डिविडेंड देता है। देखिए डिविडेंड मतलब अगर आपने बहुत पहले इस कंपनी में अगर आप इन्वेस्ट करके रखे होंगे तो आज ज़बरदस्त आपको डिविडेंड मिल रहा होगा, क्योंकि कंपनी जब कम भाव पे थी तो जिस लोगों ने ज़्यादा खरीद के रखा होगा तो उसको बहुत ही ज़बरदस्त पैसा मिल रहा होगा, ठीक है ना। यही चीज़ें होती है, आप कंपनी पहले अगर पकड़ के रखेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा रिटर्न और डिविडेंड देखने को मिलता है। यहाँ पे देखिए ये कंपनी लगभग 148 रुपये तेज है और अगर हम इस स्टॉक की बात करें तो आप देख सकते हैं इस स्टॉक का ये मंथली चार्ट यहाँ पे लगा है और मंथली चार्ट में आप देख सकते हैं कंपनी ग्रोथ ही ग्रोथ कर रही है। भले से थोड़ा सा स्लो ग्रोथ है, लेकिन आपको कंपनी एकदम आप देख सकते हैं चार्ट किस हिसाब से देख सकते हैं। चार्ट यहाँ से स्टार्टिंग हुआ है और कितना ज़बरदस्त ऊपर गया है, आप देख सकते हैं स्टार्टिंग, फिर उसके बाद आप देख रहे हैं ग्रोथ हो ही रहा है इस कंपनी में। तो इसीलिए बोला जाता है कोई अच्छी कंपनी आप पकड़ के रखिए जिसमें कंटिन्यू ग्रोथ भी होता रहे और आपके पैसे भी बढ़ते रहें। अगर आप यहाँ पे अगर ख़रीदे होंगे सौ क्वांटिटी तो आप समझिए कि कितना ज़बरदस्त आपको डिविडेंड मिलेगा और कितना ज़बरदस्त आपका वैल्यूएशन होगा, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें 2009 में अगर जिसने ख़रीदा होगा तो आज बहुत ही ज़बरदस्त उसको डिविडेंड भी मिलेगा और इसका जो एक रेट है वो भी बहुत अच्छे पोजीशन पर गया है।